सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को, साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी उपायों के वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद।
उस तरीके से आप।
नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभव वन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 8 मार्च के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2076 मास चल रहा है फागुन का, तिथि शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी की तिथि है, रविवार का दिन है, नक्षत्र अश्लेषा, योग है सुकर्मा और करण है गर। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए अनैतिक कार्य का प्रलोभन आज आपको कोई दे सकता है, उससे आपको बचना चाहिए। लालच वगैरह में मत पड़िए। देवी दुर्गा को चुनरी और नारियल समर्पित करके आज अगर आप उनकी पूजा आराधना करते हैं, कपूर से आरती करते हैं, तो आपको फायदा बहुत अच्छा मिलेगा। छोटे बच्चों पर, संतान पर क्रोध करने से आज आपको बचना चाहिए। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए गुप्त शत्रुओं से आपको सतर्क रहना होगा। आज दिन के उत्तरार्ध में रचनात्मक कार्य से लोकप्रियता बढ़ेगी। किसी सुहागिन स्त्री को कुछ भेंट, उपहार, कुछ दक्षिणा आदि देकर के आप उनसे आशीर्वाद लें। आज किसी का अपमान करने से आप बचें। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए अभिभावकों और श्रेष्ठ जनों का सहयोग आपको आपके कार्य क्षेत्र में, दिनचर्या में प्राप्त होगा। माता के मंदिर में भोग लगा करके हलवा और पूड़ी का अगर प्रसाद वितरण कर सकते हैं तो यह आपके भाग्य में, सौभाग्य में वृद्धि करने वाला प्रयोग रहेगा। किसी को अपशब्द कहने से आज आपको बचना चाहिए। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए गुप्त शत्रुओं से सावधान रहें। भगवान श्री सीताराम जी की पूजा आराधना करें। अन्न का अनादर करने से, अन्नपूर्णा का अपमान करने से आपको बचना होगा। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए अस्वस्थता की आशंका है, आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करें। मानसिक तनाव से आप दूर रहें। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए सहकर्मियों से असहयोग की अनुभूति आपके लिए दिखाई देती है। माता का श्रृंगार अगर आप करा सकते हो अपने घर के आसपास किसी देवी के मंदिर में तो जरूर कराना चाहिए। पूजा पाठ में आलस्य दिखाने से बचना चाहिए। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए आज क्रोध में वृद्धि होगी। वाणी पर नियंत्रण रखना आपके लिए बहुत ही आवश्यक है। माता की कपूर से आरती करें और किसी का दिल आप बिल्कुल ना दुखाएं। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए महत्वपूर्ण कार्यों में आलस्य करने से बचना चाहिए। भगवान गणेश की पूजा आराधना करें। किसी महिला पर क्रोध करने से आप आज बचें। धनु राशि, धनु राशि वाले जातक लोगों के लिए राजनीतिक क्षेत्र के व्यक्तियों को परिवर्तन का सामना करना पड़ सकता है। देवी दुर्गा को शहद का भोग लगाना आज आपके लिए बहुत ही कल्याणकारी सिद्ध हो सकता है। वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से करें, तेज गति में वाहन ना चलाएं। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपका कार्यक्षेत्र में वर्चस्व बढ़ेगा। कनकधारा स्त्रोत का पाठ करें और किसी को कष्ट देने से आप बचें। कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए रचनात्मक क्रियाकलापों में रुचि बढ़ेगी। भगवान भैरव की पूजा आराधना करें, आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। क्रोध करने से बचना चाहिए। किसी धार्मिक स्थान में किसी धार्मिक ग्रंथ का दान करना भी आज आपके लिए बहुत कल्याणकारी सिद्ध हो सकता है।
मीन राशि, मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए नए संबंधों द्वारा लाभ मिलने के आसार दिखाई देते हैं। दुर्गा चालीसा का तीन पाठ करना चाहिए और तनाव लेने से बचना चाहिए। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे होलिका दहन के उपाय के बारे में। महा उपाय में आज मैं आपको बताने जा रहा हूं होलिका दहन के दौरान किए जाने वाले कुछ अचूक टोटके जो आपका भाग्य पलट सकते हैं। अगर आप बहुत कष्ट में हैं, समस्या में हैं, तो इन उपायों को करके आप अपनी जिंदगी को दुख से उबार सकते हैं। आइए जानते हैं क्या है ये उपाय। जिस प्रकार दीपावली में दीपों की उष्णता और तेल की गंध से चतुर्मास के संचित कीटाणुओं का नाश होता है, उसी प्रकार शीतकाल में संचित कीटाणुओं का नाश होलिका उत्पन्न, होलिका जलने से उत्पन्न गहरे अग्निताप और अबीर गुलाल आदि की गंध से हो जाता है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरीके से होलिकोत्सव जो है आपके जीवन के दुख और कष्ट से आपको मुक्ति दिलाती है। यदि कोई व्यक्ति निरंतर बीमार रहता है और काफी दवा कराने के बावजूद भी रोग में कोई उसको लाभ नहीं मिल रहा है, तो होलिका दहन के समय देसी घी में दो लौंग, एक बताशा और एक पान का पत्ता, इन सभी वस्तुओं को होलिका में अगर वो अपने हाथ से डाल दे, आहुति दे दे उसकी, और अगले दिन होलिका की राख को रोगी के शरीर पर लगाया जाए, या अगर वो रोगी व्यक्ति खुद वहां तक जा करके धुरड्डी जिसे कहते हैं, वो जो होलिका की राख है उसको उठा करके लगाए और उसके पश्चात गर्म पानी से, गर्म जल से स्नान करे, तो उस व्यक्ति के शरीर में जो भी रोग की स्थिति होती है उससे काफी हद तक उसको लाभ मिलता है और फिर वो जल्दी जल्दी ठीक होने लग जाता है। दूसरा उपाय यह कि अगर कोई व्यक्ति तांत्रिक अभिचार कर्म के कारण मा, जैसे मारण, विद्वेषण, उच्चाटन, सम्मोहन, वशीकरण आदि जो तंत्र मंत्र होते हैं, अगर आप उससे आक्रांत हैं, उससे अगर आप प्रभावित हैं, तो ऐसे में होलिका की राख शरीर में लगा करके गर्म जल से स्नान करने से किसी भी तरीके के तंत्र मंत्र का जो प्रभाव होता है वो निर्मूल हो जाता है, यानी वो समाप्त हो जाता है, वो उसका प्रभाव जो है खत्म हो जाता है, निष्क्रिय हो जाता है कोई भी तंत्र मंत्र अगर किया गया हो तो। दूसरा उपाय यह कि यदि किसी का पति दूसरी महिला के संपर्क में रहता हो तो आप होली पर उपरोक्त सामग्री अर्पित करके सात बार होलिका की जलती हुई आग की परिक्रमा करें। परिक्रमा करते समय एक गोमती चक्र अपने पति के नाम से जो है आपको अग्नि में डालना चाहिए, होलिका में डालना चाहिए। ऐसा करने से महिला का पति वापस लौट करके आ जाता है और जो गलत चक्कर है, पराई स्त्री का जो संपर्क है वो हमेशा के लिए छूट जाता है। और गोमती चक्र कोई बहुत मुश्किल चीज नहीं है। आ, किसी भी पूजा पाठ की जो अच्छी दुकानें हैं, पुरानी दुकानें हैं, वहां आपको बहुत आसानी से असली गोमती चक्र प्राप्त हो जाता है।
यदि आपको ऐसा लगता हो कि किसी ने आपके ऊपर कोई तांत्रिक प्रयोग करवा रखा है तो आप होलिका दहन के समय में देशी घी में दो लौंग, एक बताशा, एक पान का पत्ता और थोड़ी सी मिश्री, इन सभी वस्तुओं को एक साथ होलिका दहन में आप डाल दीजिए। अपनी तरफ से जो है उसकी आग में आहुति दे दीजिए। अगले दिन होली की राख को चांदी के एक ताबीज में भर करके अपने गले में धारण कर लीजिए। किसी भी प्रकार का तंत्र मंत्र होगा, किसी भी तरीके के तंत्र मंत्र का बुरा प्रभाव होगा, वो सदैव के लिए निष्क्रिय हो जाएगा। यदि कोई व्यक्ति आपका लिया हुआ धन वापस नहीं कर रहा है तो आप होलिका जलने वाले स्थान पर अनार की लकड़ी से उस व्यक्ति का नाम लिख करके होलिका माता से अपने धन की वापसी के लिए निवेदन करते हुए उसके नाम पर हरा गुलाल छिड़क दीजिए। इस उपाय को करने से आपका धन वापस मिल जाएगा। और ये नाम लिखना और गुलाल छिड़कना ये सब आपको होलिका दहन के पहले करना होगा। होलिका दहन के बाद या अग्नि होलिका में आग लग जाने के बाद आप ये उपाय नहीं कर पाएंगे। यदि आप किसी से शत्रुता समाप्त करना चाहते हैं, कोई आपका शत्रु है, आप चाहते हैं कि उसकी शत्रु, उसके मन में आपके प्रति जो वैरभाव है, जो उसने आपके मन में, अपने मन में आपके प्रति जो दुश्मनी पाल रखी है, वो दुश्मनी अगर आप समाप्त करना चाहते हैं तो होलिका दहन के अगले दिन उसी स्थान पर रात्रि 12 बजे जाकर के होली जलने वाले स्थान पर अनार की लकड़ी से उस व्यक्ति का स्थान लिख दें। फिर बाएं हाथ से आप उस नाम को मिटा दें और इस, उस, उस स्थान की थोड़ी सी राख ला करके अगले दिन उस व्यक्ति के सिर पर डाल दें जिससे आप अपनी शत्रुता समाप्त करना चाहते हैं, होली मिलने के बहाने या रंग लगाने के बहाने, किसी भी तरीके से। ऐसा करने से वह व्यक्ति आपके प्रति जो भी वैरभाव मन में रखता है वो भूल जाएगा और आपसे उसकी पुनः जो है मित्रता हो जाएगी। यदि आपकी जन्म कुंडली में कोई ग्रह पीड़ित है, दूषित है और आप चाहते हैं कि उसका उपाय किया जाए तो ये उपाय जो अब मैं बताने जा रहा हूं ये आपके लिए बहुत ही लाभकारी रहेगा। करना यह है कि होलिका दहन के समय देसी घी में दो लौंग, एक बताशा और एक पान का पत्ता, इन सभी वस्तुओं को होली में जलने वाली आग में डाल दिया जाए। अगले दिन उस राख को ला करके सर्वार्थ सिद्धि योग में शुद्ध करके बहते हुए जल में आप प्रवाहित कर दें तो आपको फायदा बहुत अच्छा मिलता है। अगर आपको राज्य पक्ष से यानी सरकारी तंत्र से कुछ बाधा आ रही है तो आप होलिका के उल्टे फेरे लेने प्रारंभ कर दें। प्रत्येक फेरे की समाप्ति पर आग की जड़ जलती हुई होली में आप डालते जाएं। इस उपाय को करने से आपको राज्य पक्ष से मिलने वाली सभी बाधाएं जो है, तमाम बाधाएं, कष्ट जो है वो दूर हो जाते हैं। दूसरा उपाय है वास्तु दोषों से मुक्ति पाने के लिए। वास्तु दोषों से मुक्ति पाने के लिए होलिका दहन के अगले दिन आप सर्वप्रथम अपने इष्ट देवता को गुलाल समर्पित कर अपने निवास के ईशान कोण पर पूजन करके गुलाल चढ़ाएं। इस उपाय को करने से आपका घर जो है वास्तु दोषों से मुक्त रहता है।
यदि किसी के ऊपर कोई भय का साया होता है, होली पर एक नारियल, एक जोड़ा लौंग यानी दो साबुत लौंग, पीली सरसों, इन सभी वस्तुओं को लेकर के पीड़ित व्यक्ति के ऊपर से 21 बार, उसके सिर के ऊपर से 21 बार क्लॉकवाइज आपको घुमाना है, घड़ी की दिशा में घुमा करके आप अग्नि में डाल दीजिए। किसी भी तरीके की ऊपरी बाधा होगी, भूत प्रेत की बाधा होगी, वह तत्काल प्रभाव से सारा दुष्प्रभाव उसका समाप्त हो जाएगा। यदि आपको बार बार आर्थिक हानि का सामना करना पड़ता हो तो आप होलिका दहन की शाम को अपने मुख्य द्वार की चौखट पर दो मुखे आटे का दीपक आप लगाएं। चौखट पर थोड़ा सा गुलाल छिड़क करके आपको दीपक रखना चाहिए। दीपक जलाने के साथ ही मानसिक रूप से आर्थिक हानि दूर, दूर करने के लिए आपको निवेदन और प्रार्थना ईश्वर से करनी चाहिए। ये उपाय बहुत ही चमत्कारी रूप से फायदा करता है और आपको आर्थिक समस्याओं से मुक्ति तत्काल प्रभाव से मिलने लगती है। किसी बालक को या किसी बड़े व्यक्ति को अगर बार बार नजर लगती हो या उसको बार बार टोक लगती हो तो होलिका दहन के समय में देशी घी में दो लौंग, एक बताशा, पान का पत्ता, इन सभी वस्तुओं को होली जलने वाली आग में डाल देना चाहिए और अगले दिन होली की राख को तांबे या चांदी के ताबीज में, लॉकेट में भर करके काले धागे में उस व्यक्ति के गले में आप धारण करा दें। किसी भी प्रकार का नजर दोष, तंत्र मंत्र, भूत बाधा, ग्रह बाधा आपको फिर परेशान नहीं करेगी। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये छोटे-छोटे बहुत ही सरल, बहुत ही प्रमाणिक उपाय जो आपको मेरे YouTube channel से प्राप्त होते हैं, ये निश्चित ही पसंद आते होंगे। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। जय महाकाल। हर हर महादेव मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मेरे चमत्कारी उपाय, ज्योतिष, वास्तु, तंत्र मंत्र, दैनिक राशिफल, व्रत त्योहार, वैदिक पूजा पाठ के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय आपसे मिस ना हो जाए। परेशान बिल्कुल भी ना हो। जीवन में यदि समस्याएं हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है।
यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।